हेलो डिवाइन सोल्स, चलिए आज मैं यहाँ पर चेक करना चाहूँगी कि क्या है divine guidance आप लोगों के लिए राइट नाउ, क्या सुनने की ज़रूरत है आप लोगों को, क्या है guidance, day dream and decision. Okay, इस टाइम में ना आप लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हो अपनी लाइफ में। आप लोगों ने कंफ्यूजन क्रिएट कर दी है, स्पेशली लव लाइफ को लेकर आप कंफ्यूज्ड बहुत ज़्यादा हो, आप कोई प्रॉपर डिसीजन पर पहुंच नहीं पा रहे हो। ओके, और इस वजह से आप हील भी नहीं हो पा रहे हो। आपकी लाइफ में कार्मिक रिलेशंस है। ओके, आपको अपनी शैडो साइड पर वर्क करनी है। ओके, यहाँ पर दिख रहा है मुझे आपके सामने इल्यूजन है। ओके, आप ट्रूथ को देख नहीं पा रहे हो और बार बार सच्चाई को ना देखते हुए आप कंफ्यूज हो रहे हो। आप बहुत से सिचुएशन को लेकर ओवर थिंकिंग कर रहे हो और कंफ्यूजन में बार बार जा रहे हो। ओके, तो यहाँ पर मैसेज आप लोगों के लिए यही है, आपको ना इतना ज़्यादा सोचना नहीं है, जस्ट फ्लो में जाते रही जाते रहिए। जो आपको फील हो रहा है कि आपके लिए अनहेल्दी है उससे बाहर आइए। जो आ, सोचने का जो आपका पैटर्न है उसको थोड़ा आपको बदलने की ज़रूरत है। यहाँ पर आप इतने सारे सिचुएशन को लेकर इतना ज़्यादा इमोशनल होकर जो सोच रहे हो ये आपको बंद करनी पड़ेगी। आपको कोई फाइनल डिसीजन पर पहुंचने के लिए थोड़ा प्रैक्टिकली भी आपको सोचना पड़ेगा और आपको देखना पड़ेगा कि आपकी हैप्पीनेस कहाँ पर है, आपकी खुद की ग्रोथ कहाँ पर है, आप कैसे हील कर पाएंगे खुद को, ये आपको देखनी है। ओके, अपने आप को हमेशा प्रायोरिटी दीजिए, अपने आप को प्रायोरिटाइज करके कोई भी डिसीजन आपको लेनी है, तभी जाकर आपकी लाइफ में चेंजेस आएगी। ओके, फ्लो में बहना है आपको, फ्लो में जाना है। ओके, जो हो रहा है, जो आपके लाइफ में से रिलीज़ हो रहा है, जो ख़त्म हो रहा है, आपको ख़त्म करनी है। ओके, और अपने लाइफ में फाइनली आपको एक डिसीजन तक पहुंचनी है जो आपकी डेस्टिनी को बदल कर रख देगी। लेकिन इस सिचुएशन में आपके सामने इल्यूजन बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, लेकिन अगर आप इस इल्यूजन से बाहर आते हो, अगर आप अपने आप को हील करते हो, तो डेफिनेटली आपके लिए सक्सेस आगे वेट कर रहा है, विक्ट्री आपको मिलेगी, आपकी लाइफ में एक फ्रेश बिगिनिंग होगी। ओके, यही आप लोगों के लिए आज के दिन में मैसेज है डिवाइन की तरफ से।